नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजफोर नेशन और मैं हूँ प्रयादर्शन बिहार में इन दिनों नौकरी को लेकर के सियासत काफी तेज हो रही है और यह सियासत हो रही है सत्ताधारी जो महागटबंधन है उनकी ओर से भी और जो प्रेज़ पक्षी जल भाजपा है भा के बाद एक लगातार केंदर सरकार के उपर हमले किये उनकी नीतियों को देश में बेरोजगारी बरहाने वाला बताया और उन्हें महंगाई का जनक बताया जिहां जो केंदर में बैठी हुई नेरेंदर मोदी की सरकार है भारतिय जनता पार्टी की सरकार है उस सरकार पर त सरकारी नोकरियों में कटवती होने में और आम लोगों की जो भीवित प्रकार की प्रिशानिया हैं उसके लिए केंद सरकार जिम्मेदार है जब कि उसके उलट говорить अगर हम बात भीहार सरकार की करें और यह तैज़सुी आदब ने कहा है कि जो राजमेशिकर उमार के नीत सरकार चल रही है उस सरकार में लगातार नौकरियां बाटी जा रही है लगातार निक्ति पत्र दिये जा रहे हैं लगातार नई वेकंसी आ रही है और रोजगार बरहाने के लिए बिहार में लगातार नितीज सरकार प्रतिबद्ध है जिसमें तेजस्वी याद पांच दसक में रिकॉर्ट तोर महंगाई और बेरोजगारी बढ़ गई है यानि कि तेजस्वी आदब कह रहे हैं कि जो पिछले 50 साल के अगर हम बेरोजगारी और महंगाई के आकरों को देखेंगे तो उन आकरों में जो मौझूदा सरकार है के अंदर की उनकी गलत नीत्रि को बिहार की महागटबंधन सरकार से सीखना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने दो पोष्ट भी किये हैं और उसमें उन्होंने अख़बार के कटिंग के साथ डाला है कि केंदर के पास नौकरी नहीं बिहार में बाटी जा रही है नौकरियां जो तेजस्वी आदब ने कल एक नौकरी और महंगाई के मुद्धे पर मुद्ध के सरकार को घे रा है कैंदर grandi सरकार को बरबोला बताते हुए उन्हें महंगाई और रूजगारी बरहान में दूसरे एक रक doğrание elimination सरकार को देने सर्जन करने और नए नौकरी और रोझगार देने के मामले में अबल बताया है जरत अगल पिछने कुछ दिनों के घटना क्रमों की हम बात करेंगे तो अगस्त 2022 में जब राज में नितीश कुमार ने एंडिये से नातातोरा जाने की भारते जंता पार्टी से अलग होकर के वे तेजस्वी यादव वाली जो राजद है उसके सा साथ कुल साथ दलों की महागटबंधन सरकार बनाई तो सरकार में तेजस्वी यादव को उप मुख्यमंतरी का चिम्मिजारी दी गई उप मुख्यमंतरी बनने के बाद तेजस्वी यादव की युवाचहरे के रूप में राज में पेश किये जा रहे हैं तेजस्वी रहे हैं जो रिक्तियां रिक्तियों को भर रहे हैं दूसरी और सरकार को अबना हमला करते हुए इस सरकार को इस मह हमाई और बेरॉजगारी के लिए घे आ है कि पिछले 50 सालों में कि अगर बात की जाए हो कि पिछले वस्ते दोछाटा से 2022 आते आते देश में एक और महंगाई अपनी चरम सीमा पर है तो दूसरी और बेरोजगारी की इस्थिती है कि लाखों युवा आज बेरोजगार हैं उन्हें नौकरियां नहीं मिल रही है और नहीं वो इस्थिसा में काम कर पा रहे हैं जिससे की नए रोजगार यानि कि व समय परेंद्र मोधी सरकार को सुना दिया मंढ़ाई और सथ ही यह भी एस्प्रश्ट कर दिया है कि दूसरी और हमारे बिहार सरकार को देखिए जो सीमित संसाथनों के बाब जी राज में लगातार नौकर्यों की दिशा में काम कर रही है दरसल पिछले कुछ गारी वाली नीती पर तिजस्वी आदब ने आज हमला बोला है इस पर आगे आने वाले समय में और क्या-क्या अपडेट्स आते हैं उसके लिए आप हमारी साथ बने रहें न्यूज फोर नेशन पर